नमस्कार, hindi sahityawarta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जैसे जैसे हम जानते हैं कि N T U G C NET का एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है, तो ऐसे में प्रत्येक विद्यार्थी ये चाहता है कि वो मॉक टेस्ट के ज़रिए अपने प्रिपरेशन को और ज़्यादा मजबूत करें और उसका एग्ज़ाम और अच्छे से क्लियर हो पाए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से जो Ugc net के जो है मॉक टेस्ट कैसे दे सकते हैं। चाहे आपका कोई भी सब्जेक्ट है दोस्तों, आप अपने मोबाइल से ही अपना जो मॉक टेस्ट है वो दे सकते हैं, सेल्फ एनालिसिस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसके लिए हमें करना क्या होगा कि आपके पास सबसे पहले तो आपके पास आपके फ़ोन में जो नेट की सुविधा होनी चाहिए दोस्तों, और उसके बाद आप अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। जैसे ही आप क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे दोस्तों, तो आपके पास कुछ इस तरीके का सरफेस खुल के आएगा। जैसे ही आपके सामने ये सरफेस खुल के आएगा दोस्तों, तो आपने सर्च और टाइप वेब एड्रेस के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपने यहाँ पर टाइप कर देना है Ugc net, UGC। देखिए, जैसे मैं यूजीसी लिख देता हूँ तो सीधा net dot N T A dot N I C dot in, क्योंकि मैं इसको यूज़ करता रहता हूँ तो मेरे ये खुद आ जाता है। तो आप इसको पूरा लिख दीजिएगा U G C net dot N T A dot N I C dot in. तो जैसे ही आप भर देंगे तो उसके बाद आपने गो पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ये कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का सरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ देखिए, information bulletin U G C NET June 2020। तो यहाँ से आपकी जो भी जितनी भी इंफॉर्मेशन आती है Ugc net की, वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं उसको और रख सकते हैं डाउनलोड करके। और लेटेस्ट नीचे देखिए न्यू लिखा हुआ है public notice date of various examination. तो यहाँ से आप एग्ज़ाम की डेट्स को भी वगैरह को भी चेक कर सकते हैं, तो इसको आप डाउनलोड करके रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नीचे कुछ इंट्रोडक्शन वगैरह दी है nta के बारे में। इसको ये देखिए नीचे रेड से बना हुआ है, देखिए वाइट में इसमें लिखा हुआ है view result score card Ugc NET December 2019। तो यहाँ से आप जो दिसंबर 2019 का जो आपका आ, पेपर हुआ है उसका रिजल्ट कार्ड आप शो कर सकते हैं। नीचे देखिए फिर से आपको एक पब्लिक नोटिस दिख रहा है, तो यहाँ से भी आप अपना नोटिस डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, जो महत्वपूर्ण चीज़ है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है मॉक टेस्ट। तो जो आज का विषय भी हमारा है कि मॉक टेस्ट की आप तैयारियाँ कैसे करते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट लिंक्स दिखा है और इसके ऊपर जो सबसे पहले वाला आपको दिख रहा होगा ऑप्शन, उसमें देखिए mock test UGC NET exam. तो इसके ऊपर आपने क्या कर लेना है, क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरीके का सरफेस खुल के आ जाएगा। और जैसे ये खुलेगा दोस्तों, तो यहाँ से आप मॉक टेस्ट की जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो यूट्यूब के ज़रिए भी देख सकते हैं इसको क्लिक करके। लेकिन आपने क्या करना है कि आपने select exam you would like to appear, तो इसके ऊपर आपने क्या कर देना है, सेलेक्ट कर देना है। जैसे आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो देखिए J E E main U G C NET, तो हमने क्या कर देना है, Ugc net के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप Ugc net के ऊपर क्लिक कर देंगे दोस्तों तो ये खुद भर जाएगा। उसके बाद उसके बाद पेपर आपने सेलेक्ट कर देना है कि कौन सा पेपर, ठीक है। तो जो भी आपका पेपर है दोस्तों तो आप उसको यहाँ से भर सकते हैं। तो मान लीजिए जैसे मेरा एग्ज़ाम है अभी, चाहे किसी भी एग्ज़ाम का है, चलिए अभी हम देख लेते हैं। अगर इसमें जैसे हम हिंदी की अभी ढूंढ रहे हैं, hindi sahityawarta हमारा चैनल का नाम भी है, तो हिंदी की ही हम प्रेपरेशन इसमें करवाते हैं दोस्तों, तो हम अपना हिंदी का ही देख लेते हैं। चलिए पेपर टू जून 2019 का हम चेक इसमें डाल देते हैं। तो जैसे ही हम इसको डाल देंगे उसके बाद हम क्या कर देंगे कि स्टार्ट मॉक टेस्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे और ये प्रोसेसिंग हो रही है। देखिए यहाँ पर देखिए सिस्टम नेम आ गया। जैसे हम एग्जाम देने बैठते हैं सेंटर में तो यहाँ वहाँ भी कंप्यूटर में क्या लगा होता है कि सिस्टम नंबर लिखा होता है। तो जैसे ये ज़ीरो वन हो गया इसका, ठीक है, इनविजिलेटर नेम वगैरह, इसमें ज़्यादा आपने ध्यान नहीं देना है, इसमें आपने सिंपल इसको ऐसे ही रहने देना है। जैसे ही अब देखिए यूज़र नेम वगैरह पासवर्ड वगैरह कुछ नहीं डालना है, सीधे क्या कर देना है, सिंपली इसमें लॉगिन कर देना है। जैसे ही लॉगिन करेंगे फिर इस तरीके का सरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ देखिए सबसे ऊपर लिखा है choose your default language right side में, तो यहाँ से आप जो भी लैंग्वेज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। जैसे हमारा हिंदी का तो हमारी हिंदी ही रहेगी, ठीक है। आप अपनी जो भी आपका सब्जेक्ट है तो आप उसको इस तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ से देखिए नीचे लिखा हुआ है कृपया निम्नलिखित निर्देशों को ध्यान से पढ़ें। तो आपको बहुत सारा समय मिल जाता है यूजीसी नेट के एग्जाम में भी इन चीज़ों को पढ़ने का, तो आप इनको अच्छे से पढ़ सकते हैं कि क्या क्या है। UGC NET Hindi paper two June two thousand nineteen के लिए 120 मिनट हैं, तो दो घंटे का एग्ज़ाम होता है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद देखिए सर्वर पर घड़ी लगाई गई है, तो इसमें जैसे ही आपका एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा तो घड़ी वहाँ से स्टार्ट हो जाएगी, क्लियर है ना। और यहाँ देखिए स्क्रीन के दाहिने कोने पर प्रश्न पैल, पैलेट प्रत्येक प्रश्न के लिए निम्न में से कोई एक स्थित प्रकट कर स्थिति प्रकट करता है। तुम अगर आपने अभी तक प्रश्न पर नहीं गए हैं तो वो वाइट कलर का होगा, ठीक है। तो अगर मान लीजिए आपने सौ आपके प्रश्न हैं तो उनमें से कुछ एक इस तरीके का डब्बा जैसा खाली आ रहा है वाइट कलर का, तो उसका मतलब है कि आपने अभी तक उस प्रश्न को अटेम्प्ट नहीं किया है, आपने प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है मतलब। तो मान लीजिए आपने प्रश्न देख तो लिया, उसका उत्तर नहीं दिया, तो वो क्या हो जाएगा, वो रेड होके आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद तीसरा है देखिए कि हरे जब कर जब होगा हरे रंग का, तो उसका मतलब है कि आपने अपना प्रश्न दे दिया है। और आपने अगर प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है, प्रश्न को पुनर्विचार के लिए चिन्हित किया है, तो क्या है, मतलब आपने रिव्यू के लिए रखा है प्रश्न को, तो इस तरीके से ब्लू कलर का हो जाएगा। और प्रश्न जिसका उत्तर दिया गया है और समीक्षा के लिए भी चिन्हित किया है तो वो इस तरीके से होगा, क्लियर है। फिर उसके बाद दोस्तों और भी इसमें बहुत सारे निर्देश दिए हैं, आप चाहें तो इनको भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। पर आपने जैसे ही इनको क्लियर कर लिया पढ़ के दोस्तों, तो आप क्या करेंगे, आप अपने सीधे यहाँ पर मैंने उपरोक्त सभी निर्देशों को पढ़ और समझ लिया है, तो इसके ऊपर आप क्या करेंगे, इस तरीके से इसको क्लिक कर देंगे। जैसे राइट का क्लिक आ जाएगा उसके बाद आप प्रोसीड पे चले जाएंगे। और जैसे ही आप प्रोसीड पे चले जाएंगे दोस्तों, तो इस तरीके से देखिए टाइमर ऊपर सेट हो गया है, दो घंटे का पूरा है, है ना। उसके बाद ये देखिए आपके सामने क्वेश्चन पेपर खुल के आ जाएगा। जैसे ही क्वेश्चन पेपर खुल के आ जाएगा, हिंदी पर सामाजिक संस्कृति के वहन का दायित्व संविधान के किस अनुच्छेद में निर्धारित है, तो चलिए हम इसका कर लेते हैं ऑप्शन फोर। अगर आपको लगता है दोस्तों कि इसका ऑप्शन जो है कुछ और है तो आप इसको चेंज भी यहाँ से कर सकते हैं। हालांकि ये सुविधा बहुत अच्छी है, जो आप ऑफलाइन एग्जाम देते हैं वहाँ पर आप देखते हैं कि इस तरीके की कोई सुविधा हमें नहीं मिलती है अपना प्रश्न चेंज करने की, क्लियर है। तो आप क्या कर सकते हैं कि इसको मान लीजिए जैसे मैंने तीन पे इसको कर दिया, चलिए अब हम चार ही रख देते हैं।
फिर हम इसको क्या कर देते हैं, सेव एंड नेक्स्ट क्या पहला ऑप्शन है देखिए। फिर उसके बाद आता है save and mark for review. तो अगर आपको लगता है कि सेव तो कर देना है और मैंने इसको रिव्यू के लिए भी रखना है कि लास्ट में इसको देखूंगा कि इसका सही आंसर यही होगा या कुछ और होगा, तो उसको आप बोलेंगे save and mark of mark for review. मान लीजिए आपने इसको फिर मार्क ऑफ रिव्यू के लिए तो रखा था, लेकिन आप इस तक दोबारा नहीं पहुंच पाए, तब भी ये सेव हो जाएगा इसी रूप में। क्लियर है दोस्तों। फिर आता है mark for review and next. तो आप क्या करेंगे कि मार्क ऑफ रिव्यू के लिए करेंगे और नेक्स्ट करके रखेंगे, तब इसको तब क्या हो जाएगा, तब ये आ, सिर्फ रिव्यू के लिए ही रहेगा। क्लियर है दोस्तों। फिर सेव एंड नेक्स्ट पे हम जाएंगे। देखिए सेव एंड नेक्स्ट पे जैसे ही गए तो हमारे सामने दूसरा प्रश्न खुल के आ जाएगा। ठीक है, ये देखिए ऊपर दूसरा प्रश्न आ गया है। तो इस तरीके से चलिए ये दूसरा आ गया। देखिए ये बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी बोली राजस्थानी की नहीं है, तो इसमें चलिए हम कर देते हैं ऑप्शन दो मंडियाली। क्लियर है। तो इसके बाद हम इसको भी नेक्स्ट कर देंगे। तो ऐसे करके जब आप नेक्स्ट कर देंगे तो तीसरा प्रश्न आ गया, देखिए, है ना, तौलिया शब्द आ गया। ठीक है, तो जब आपको इस तरीके से ऐसा लगेगा आपको कि आपने पूरे के पूरे हंड्रेड कर लिए हैं, तो ये देखिए दो हमारे क्या हो गए, ग्रीन हो गए हैं, और 98 हमारे जो वाइट है, जो पहले भी बताया था कि उनको हमने विजिट ही नहीं किया है। क्लियर है दोस्तों। तो इस तरीके से आपने क्या करना है, लास्ट में इसको यहाँ से सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो एक बार आपसे फिर से पूछेगा कि क्या आप इसको वाकई में सबमिट करना चाहते हैं, तो आपने यस कर देना है। जैसे ही आप यस कर देंगे तो थैंक यू सबमिटेड सक्सेसफुली। तो उसके बाद आप अपना रिजल्ट यहाँ से देख सकते हैं। तो देखिए हमने जैसे दो क्वेश्चन अटैम्प्ट किए थे तो दोनों हमारे सही थे, तो उसके देखिए चार नंबर हमें मिल गए हैं यहाँ पर। क्लियर है। तो देखिए यहाँ पर नीचे क्वेश्चन नंबर एक का जो चार ऑप्शन करेक्ट था, करेक्ट था, ठीक है, हमने चार ही चूज़ किया था। दूसरे का दो था तो हमने दो ही चूज़ किया था। क्लियर है। तो ऐसे करके आपने क्या करना है कि अपना एग्जाम देना और इस तरीके से आप अपना रिजल्ट यहाँ से शो कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे जैसे N T U G C NET का एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है तो बहुत सारे विद्यार्थियों की क्या सभी स्टूडेंट के लिए ये ज़रूरी है कि हम अपने मॉक टेस्ट के ज़रिए अपने सेल्फ एनालिसिस करते रहें और खुद के बारे में अपने एग्ज़ाम को अच्छे तरीके से प्रिपेयर करते रहें खुद को। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। अगर आपको इस जानकारी से कुछ हेल्प हुई है तो दोस्तों प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बताइए, और ऐसी वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।